हेलो एवरीवन, मैं Shreyas Badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज का जो हमारा लेक्चर रहने वाला है वो फर्स्ट लेक्चर रहने वाला है from ancient history of India, from the chapter that is stone age. और आज जिस टॉपिक पे हम डिस्कशन करने वाले हैं वो palaeolithic period पे करने वाले हैं। सो मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो, अ, palaeolithic period है इसके बारे में आपको पूरे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और जितनी चीज़ें मैं बताऊंगा आपके एग्जाम के लिए उतनी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। सो इसे अच्छे से देखिएगा, अच्छे से कॉन्सेंट्रेशन के साथ सुनिएगा। Limitations seem real when we lack faith and belief. With faith and belief, anything is possible. Beautifully said. If you have any doubt, you can ask me on Instagram. This is my Instagram ID. This is my Facebook page. This is my Telegram channel and this is my YouTube channel. मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। सो, देखिए, सबसे पहले जो टॉपिक है उसके बारे में हम उसके जो मीनिंग है उसके बारे में थोड़ी सी आइडिया ले लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दो वर्ड्स यूज किए गए, एक है पैलियो और एक है लिथिक। सो इन दोनों के ही, इन दोनों वर्ड्स में ही इसका मीनिंग छुपा है। पैलियो का मतलब होता है ओल्ड, याद रखिएगा ओल्ड, ओके, पैलियो यानी old and lithic means related to stone. So stone से रिलेटेड और ओल्ड, इस तरह से, यानी ओल्ड stone age भी हम इसे कह सकते हैं palaeolithic period को। सो पैलियोलिथिक का मीनिंग अभी आपको क्लियर हो चुका है। सो अब हम देख लेते हैं कि हमें आज इस लेक्चर में कौन-कौन से टॉपिक कवर करना है। तो सबसे पहले हम बेसिक से शुरू करेंगे, जिसमें हम देख लेंगे कि classification of historic age, historic age को किस तरह, किस तरह से क्लासीफाई कर सकते हैं हम PRE HISTORIC AGE को, क्योंकि मैंने आपको बताया था पहला जो हमारा टॉपिक होगा वो PRE HISTORIC AGE होगा। मैं, मैंने जो आपका कल अपलोड किया था, जो मेरा इंट्रोडक्टरी लेक्चर था, उसमें मैं बता चुका हूँ। तो PRE HISTORIC AGE में कौन-कौन सी चीज़ें आती है ये हम थोड़ा यहाँ पे देख लेंगे क्लासिफिकेशन। उसके बाद हम palaeolithic period क्या होता है ये पढ़ाएंगे, पढ़ेंगे। palaeolithic period में हम तीन तरह के आज palaeolithic period स्टडी करने वाले, एक है लोअर palaeolithic period, एक है मिडिल palaeolithic period और एक है UPPER PALAEOLITHIC PERIOD। ये तीन palaeolithic period के बारे में आज हमें जानकारी लेना है। सो आइए हम एक बार सबसे पहले शुरुआत करते हैं CLASSIFICATION OF PRE HISTORIC AGE इस टॉपिक से। सो क्लासिफिकेशन में मैं आपको ये बता दूं कि जो PRE HISTORIC PERIOD है ये अलग-अलग जो पीरियड्स में डिवाइड हुआ है उनके नाम है Palaeolithic period, Mesolithic period, Neolithic period, Chalcolithic period और आयरन एज। सो मैं आपको यहाँ सबसे पहले बता देता हूँ, पैलियोलिथिक का मीनिंग आपको पता चल चुका है, ओल्ड stone age. मीसोलिथिक यानी middle stone age, Neolithic neo, neo means new and lithic, lithic means stone age. So new stone age, Chalcolithic means यहाँ पे एक मेटल के साथ स्टोन को मिक्स कर दिया यानी जोड़ दिया गया था टूल्स बनाते वक्त। तो यहाँ पे मैं बता दूं वो कौन सा है मेटल, तो वो कॉपर। तो कॉपर और स्टोन का इस्तेमाल होता था यहाँ पे टूल्स। ये जो जितने भी पीरियड बटे हुए हैं ना, ये सब इसी बेसिस के, इसी बेसिस पे क्लासिफाई किए गए कि जो, जो इनके टूल्स बनते थे जो चीज़ों से। सो या स्टोन से बनते थे इसलिए लिथिक था, या स्टोन प्लस कॉपर से बनते थे इसलिए चालकोलिथिक था, या आयरन से बनते थे इसलिए ये आयरन एज कहलाता है। सो इतनी सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं। उसके साथ साथ जो palaeolithic period है वो भी अलग अलग पीरियड्स में डिवाइड किया गया है, जैसे कि लोअर palaeolithic, Middle Palaeolithic और UPPER PALAEOLITHIC. और आज जो हम स्टडी करने वाले हैं ये Palaeolithic में हम लोअर, मिडल और अपर ये Palaeolithic टाइम हम स्टडी करने वाले हैं। तो सबसे पहले ये चीज़ें पढ़ने के पहले हम कुछ और चीज़ें देख लेते हैं बैकग्राउंड में। तो देखिए, सबसे पहले ऐसा माना जाता है कि 4.4 मिलियन ईयर्स पहले एक पुराना फॉसिल मिला था अर्लीस्ट ह्यूमन का अफ्रीका में। तो अफ्रीका में मिला था, आप यहाँ देख पा रहे हैं इस तरह से वो फॉसिल था। सो ये मिलता है। उसके बाद हम ये भी देखते हैं कि अर्लीस्ट ह्यूमन बीइंग जो थे वो थोड़े से छोटे थे हाइट में और उनका ब्रेन जो था वो थोड़ा सा छोटा था, जैसे कि आपको ये सब चीज़ें पता है। तो ये इवोल्यूशन में आता है। तो यहाँ पे मैं सिर्फ आपको थोड़ी सी बेसिक आइडिया दे रहा हूँ, हालांकि हिस्ट्री से इसका बहुत ज़्यादा कोई रिलेशन नहीं है। उसके बाद मैं ये भी बता दूँ कि आज जिस कंडीशन में हम हैं, ऐसा माना जाता है कि पचास हज़ार साल पहले, फिफ्टी थाउजेंड ईयर्स एगो हम इस तरह से बने हुए हैं जिस तरह से आज हम दिखते हैं। सो आज इस तरह से ये हमारा डेवलपमेंट होते गया धीरे धीरे। और देखिए 4.4 मिलियन पहले शुरू होता है और फिफ्टी थाउजेंड ईयर्स, आज से फिफ्टी थाउजेंड ईयर्स पहले अगर हम जाते हैं तो आज जैसे हम दिख रहे हैं वैसे दिखने वाले इंसान आते हैं। सो इस तरह से ये चीज़ें यहाँ पे चली। तो ये एक बेसिक फैक्ट था। अफ्रीका में सबसे पहले इंसान का एक फॉसिल मिला था, तो ये समझता है कि ये इतना पुराना, यानी इंसान इतने पहले आ चुका है इस दुनिया में, इस धरती पे, ये हमें पता चलता है। उसके साथ साथ इंडिया में अगर देखें तो इंडिया में एक, एक होमोनिड फॉसिल मिला है। सो होमोनिड फॉसिल यानी वही जिस तरह से आज हम हैं, यानी अगर आप देखोगे तो होमोनिडी, होमोनिडी जो है ये फैमिली होती है, एक, एक प्राइमेट होता है फैमिली का, जो ह्यूमंस के होते हैं एंसेस्टर्स के, और ये सब उनके फ्यूल ये होते हैं फॉसिल्स। सो ये सब चीज़ें आपको पता है। तो यहाँ पे होमोनिड फॉसिल जो मिला था, इंसान का जो फॉसिल इंडिया में पाया गया, जो सबसे पुराना माना जाता है, वो हथनोरा करके एक जगह है नर्मदा वैली में, वहाँ पाया जाता है। इस तरह से वो फॉसिल है, आप देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे ये पता चलता है कि इंडिया में भी है, बट ये भी पता चलता है कि इंडिया में जो है वो उतना ज़्यादा पुराना नहीं है जितना पुराना यहाँ पे अफ्रीका का है। तो इंडिया का थोड़ा सा इसके बाद का है, तो इंडिया में शायद इसके बाद आया हो इंसान। तो इस तरह से हमें चीज़ें पता चलती है कुछ ये फॉसिल्स के कारण। उसके बाद हम थोड़ा सा Palaeolithic पीरियड को स्टडी, यहाँ पे हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं थोड़ा सा नहीं पूरी तरह से हम Palaeolithic पीरियड को स्टडी करने वाले। Palaeolithic पीरियड जो था इसमें जो इंसान था वो धीरे धीरे डेवलप कर गया। और अगर हम देखते थे इंसान इस टाइम पे हंटर और फूड गैदरर्स थे। जितने भी लोग यहाँ पे रहते थे इस पीरियड में वो हंटर और फूड गैदरर थे। यानी अगर हम देखेंगे तो सभी ह्यूमन क्या करते थे, हंटिंग करते थे या फूड जो है वो इकट्ठा करने का काम, यही एक काम हुआ करता था इंसान का। आज के दुनिया की तरह नहीं है कि ढेरों काम पड़े थे, इंसान का इतना काम था। अब हम एंटर करते हैं Palaeolithic पीरियड में। Palaeolithic पीरियड में सबसे पहले आपको बता दूं कि एक आर्कियोलॉजिकल साइट है बोरी करके एक जगह है, वहाँ ये कहाँ पे आती है तो पुणे डिस्ट्रिक्ट जो है महाराष्ट्र का, वहाँ पे आती है। उसमें ये पाया गया कि एक 1.4 मिलियन ईयर्स ओल्ड एक हमें, यानी ये जो साइट है ये 1.4 मिलियन ईयर्स ओल्ड साइट है, और इस पे हमें जो मिलते हैं वो कुछ आर्टिफैक्ट्स मिलते हैं। आर्टिफैक्ट्स क्या होते हैं मैं आपको ये बता देता हूँ।
सो देखिए यहाँ पे मैंने स्पेलिंग लिखा हुआ है आर्टिफैक्ट्स का। तो आर्टिफैक्ट्स क्या होते हैं? आर्टिफैक्ट्स यानी ऐसी कोई भी चीज़ जो ह्यूमन ने बनाई हुई है, उस तरह की कुछ चीज़ें हमको बोरी में मिलती है जो पुणे डिस्ट्रिक्ट में आता है। तो यहाँ पे हमें कुछ साइंटिफिक रिकॉर्ड्स जो है वो अर्ली स्टोन टूल्स के मिल गए इंडिया में। यानी हम देखते हैं कि हमको यहाँ पे स्टोन टूल्स मिल गए, अब हम रिसर्च कर सकते थे। अब हमें पता चल गया कि stone age में इंडिया में भी इंसान पाया जाता था, क्योंकि बोरी करके जो जगह है जो 1.4 मिलियंस ओल्ड है, वहाँ पे इंसान ने बनाई हुई कुछ चीज़ें यहाँ पे पाई गई है, जैसे कि आर्टिफैक्ट्स पाए गए हैं कुछ। सो ये सब चीज़ें यहाँ हमें पता चलती है। तो यहाँ ऐसा माना गया फिर कि अर्ली ह्यूमन सेटलमेंट जो था इंडिया में वो एशियन कंट्रीज़ के कंटेम्प्रेरी था, यानी जब एशियन कंट्रीज़ में ह्यूमन सेटलमेंट हो रहा था उस टाइम पे ये हुआ, बट ये उस पीरियड के बाद का था जो अफ्रीकन रीजन में हुआ था। यानी अफ्रीकन रीजन में इंसान जो था ये पहले आता है, वहाँ पे पहले ऐसे कुछ हमको एविडेंसेस मिलते हैं इंसान के आने के, और यहाँ पे हमें कुछ लेट मिलते हैं। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे पता चल गई कि ये अफ्रीका के बाद यहाँ पे इंडिया में आते हैं, इंसान वो यहाँ पे दिखाई देता है। उसके बाद ये भी पता चलता है कि यहाँ स्टोन्स और पेबल्स जो है यहाँ पे मिलते हैं इंडिया में, यानी ये पता चलता है कि स्टोन और पेबल्स जो है इसका यूज़ करता था हंटिंग और कटिंग के लिए उस टाइम पे। यानी देखिए हंटिंग करना या फिर कुछ पेड़ या फिर जो भी चीज़ें, यानी जो भी जानवर को आपने मारा उसको कटिंग करना है, जो भी चीज़ें हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पे अगर चलेगी तो ये सब चीज़ों के लिए क्या यूज़ करेंगे वो, तो स्टोन यूज़ करेंगे और पेबल्स यूज़ करेंगे। इस तरह से चीज़ें यूज़ करता था इंसान। आपको ये भी बता दूं कि man had no knowledge of cultivation and house building. तो palaeolithic period में वो नहीं जानता था कि घर कैसे बनाए जाए या फिर कल्टीवेशन क्या होता है, यानी यानी आपको पता है कि फार्मिंग कैसे किए जाए, ये सब चीज़ें का उसका नॉलेज नहीं था। वो सिर्फ यहाँ पे एक हंटर और फूड गैदरर का ही काम करता था इंसान, सिर्फ हंटिंग करता था और खाना जो है उसे जमा करता था। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे हमें पता चलती है कुछ इंसान के बारे में। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं, यहाँ पे इस इस मैप में आपको कुछ साइट्स दिख रही है। यहाँ पैलियोलिथिक साइट्स है इंडिया में जो पाई गई है। इस मैप में आप अगर देखेंगे तो ये मैप आपको गूगल पे मिल जाएगा, आपके बुक में भी ये बना हुआ है। तो यहाँ पे कुछ साइट्स है, ये आपको इस तरह से यहाँ पे आपको दिखे ना दिखे वो मेरा एक आपको ये वर्क देना का काम है कि आपको एक ब्लैंक मैप लेना और उस पर ये जो साइट्स है ये आपको क्या करना है, मार्क करना है। तो देखिए इसी तरह से होगा, लोअर palaeolithic करना, Middle Palaeolithic, UPPER PALAEOLITHIC, इस तरह से जो साइट्स यहाँ पे है वो साइट्स को आपको मार्क करना है ढूंढ के। सो ये आपका वर्क होगा और ये आप करोगे, मुझे पता है। सो, अब हमने देख लिया, एक छोटी सी जानकारी ले ली palaeolithic period में इंसान किस तरह से रहता था और किस तरह से हमें कुछ चीज़ें पता चलती है। अब हम देखते हैं तीन फेजेस जो चलते हैं पैलियोलिथिक में, जैसे कि आप देखते हैं कि लोअर palaeolithic, Middle Palaeolithic और UPPER PALAEOLITHIC. अब हम सबसे पहले देख लेते हैं कि लोअर palaeolithic क्या है। तो इसमें हम सबसे पहले क्या स्टडी करने वाले हैं, phases in palaeolithic age. So अलग अलग फेज में बटा हुआ है palaeolithic age. अब देखते हैं फेजेस किस तरह से। सो, सबसे पहला फेज जिससे हम स्टार्ट करने वाले हैं वो है लोअर palaeolithic फेज यानी एज। तो सबसे अगर आप देखोगे तो सबसे पुराना पैलियोलिथिक में सबसे पहले का जो है वो लोअर palaeolithic age कहलाता है। मैं आपको ये भी बता दूं कि उस टाइम पे आइस एज चल रहा था। आइस एज के वक्त अगर आप देखोगे तो हमारी जो अर्थ होती है वो ज़्यादातर आइस से घिरी हुई थी अर्थ। सो अर्थ आइस से घिरी हुई थी उस टाइम को आइस एज कहा जाता है। फिर धीरे धीरे टेम्परेचर वार्म होते गया और सब चीज़ें बदलती गई।
तो पहले तो बर्फ बहुत ज़्यादा हुआ करता था, उसी टाइम का ये बात है कि ये जो लोअर palaeolithic age है ये इस टाइम पे आके मैच होता है, सबसे ज़्यादा टाइम आइस एज का यहाँ पे कवर होता है। उसके बाद मैं आपको ये बताऊँ कि इंसान जो था उस टाइम पे वो हैंड एक्सेस या फिर क्लीवर्स या फिर चॉपर्स का इस्तेमाल करता था। हैंड एक्सेस हो गए जिससे वो शिकार कर सकता है, क्लीवर्स हो गए जिससे वो एक तरह से कसाई जो होते हैं उनके पास क्लीवर होता है, तो उस तरह का उसने टूल बनाया था जो मांस काटते हैं, और चॉपर, तो ये सब चीज़ें जिस जो मांस काटने के लिए और ये सब चीज़ों के लिए वो यूज़ करता था। तो स्टोन टूल्स का इस्तेमाल इस वक्त किया जाता था चॉपिंग करने के लिए, जो मांस है वो काटने के लिए, डिगिंग करने के लिए यानी गड्ढा खोदने के लिए, उसके साथ साथ स्किनिंग करने के लिए। स्किनिंग करना यानी जो स्किन है वो ऊपर की निकाल लेना होता है, तभी आप जो जानवर है उसका मांस खा सकते हैं। सो इंसान इस टाइम पे मांस खाता था, आपको पता है। सो ऐसा कुछ नहीं है कि वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन, तो इंसान तो इस टाइम पे यही करता था, हंटर ही था। सो ये चीज़ों ये सब चीज़ें यहाँ पे चलती थी। और मैं आपको ये बता दूं कि इस टाइम पे जो क्लाइमेट था ये थोड़ा कम ह्यूमिड हुआ करता था, ये भी याद रखिएगा। लोअर palaeolithic age में ये ह्यूमिडिटी और ये सब चीज़ों के कारण लाइफस्टाइल हो गई या फिर जो भी फ्लोरा या फौना हो गया, वेजिटेशन हो गया, ये चीज़ें अफेक्ट करती है। इसलिए यहाँ पे टेम्परेचर, यहाँ पे क्लाइमेट जो है ये किस तरह का था, ये हिस्टोरियंस जो है ये स्टडी करते हैं। सो ये चीज़ आपको पता चल गई। अब हम देख लेते हैं कि लोअर palaeolithic age में तो हमने देखा कि वो क्या-क्या इस्तेमाल करता था, ज़्यादा बड़े-बड़े टूल्स इस्तेमाल नहीं करता था। आप यहाँ पे देख सकते थे इस तरह के कुछ उसके टूल्स थे, ये पूरे palaeolithic period के ही टूल्स है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अलग-अलग टूल्स थे, कोई टूल्स वो चॉपिंग के लिए यूज़ करेगा, कोई एक्स के लिए यूज़ करेगा, है ना। तो ये चीज़ों के लिए वो यूज़ करता था। और अगर हम देखेंगे सो यहाँ पे अलग-अलग साइट्स जो पाई गई है palaeolithic period में, लोअर palaeolithic age में, वो कौन-कौन सी है, क्योंकि आपको मैप पे मार्क करना है तो आपको ये साइट्स पता होनी चाहिए। तो सबसे पहले हम देखेंगे तो पहलगाम, कश्मीर में जो पहलगाम करके वहाँ पे इसकी साइट पाई गई है, यहाँ पे ह्यूमन के ट्रेसेस दिखे हैं कि ह्यूमन यहाँ रह चुका है। बेलन वैली जो है इलाहाबाद डिस्ट्रिक्ट यूपी में आता है, वहाँ पे भी पाया गया है ये डिस्ट्रिक्ट में। उसके साथ साथ भीमबेटका आदमगढ़ हो गया, होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट हो गया जो मध्य प्रदेश का है, उसमें जो आदमगढ़ और भीमबेटका आता है वहाँ पे केव्स भी मिले, तो उस केव्स में ये पता चलता है कि इंसान यहाँ पे रहता था। उसके साथ साथ देखिए एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, जो बेलन वैली है, बेलन जो है ये नदी है, हाँ ये याद रखिएगा। ओके, भीमबेटका कुछ केव्स है, आदमगढ़ कुछ ये है केव्स, तो यहाँ पे सब होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में पाए गए। उसके साथ साथ मैं आपको ये बता दूं कि सिक्सटीन आर, जो सिक्सटीन आर है ये एक लोकेलिटी है राजस्थान की, और सिंगी तालाब जो है, सिंगी तालाब जो है नागर नागौर डिस्ट्रिक्ट में आते हैं ये दोनों, सिक्सटीन आर और सिंगी तालाब, ये जो राजस्थान की जो साइट्स है यहाँ पे भी पाए गए हैं लोअर palaeolithic age के कुछ ट्रेसेस ह्यूमन के। उसके साथ साथ नेवासा जो है ये आता है अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट में महाराष्ट्र में, यहाँ पे भी पाए गए हैं लोअर palaeolithic age. उसके बाद हुंसगी गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट में आता है कर्नाटक में, कर्नाटक में भी यहाँ पे पाए गए हैं।
और आखिर में हम देखते हैं कि अत्तिरमपक्कम, अत्तिरमपक्कम जो है ये तमिलनाडु में आता है, यहाँ भी पाई जाती है palaeolithic age की कुछ साइट्स। तो ये मेजर साइट्स है जो आपको पता होनी चाहिए। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक चीज़ है जो आपको मैप में मार्क करनी चाहिए। उसके बाद हम देखते हैं कि कुछ अदर इंपॉर्टेंट साइज जो, साइट्स जो है और ज़्यादा जो पाई गई है वो कौन कौन से है। तो शिवालिक रेंज जो आता है कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और पंजाब, वहाँ पे भी इंसान रहता है ऐसा पता चलता है। बेलन वैली हो गया उत्तर प्रदेश का, ये हमने देख लिया। बेरज बेसिन हो गया या हिली रीजन ऑफ राजस्थान हो गया, वो सब साइट्स पे पाए जाते हैं। नर्मदा या सोन वैलीज हो गई, जो रिवर्स है ये नर्मदा और सोन रिवर, तो ये मध्य प्रदेश की इनके वैलीज में भी पाए जाते हैं ऐसे साइट्स। या फिर मालप्रभा या फिर घाट प्रभा करके जो है कर्नाटक में, वहाँ पे पाए जाते हैं। छोटा नागपुर प्लेटू जो है वहाँ पे महाराष्ट्र के कुछ रीजन्स हो गए या फिर छोटा नागपुर प्लेटू हो गया, ये सब चीज़ जगह पे भी पाया जाता है। और कुछ अगर हम चीज़ें देखें तो और कुछ एरियाज है चेन्नई के पास जो तमिलनाडु में आते हैं, वहाँ भी पाया जाता है। और कुछ एरियाज जो है जो उड़ीसा के हो गए, वेस्ट बंगाल के हो गए या फिर मध्य प्रदेश के हो गए, वहाँ पे भी इस तरह की साइट्स हमें मिलती है जो कि बिलोंग करती है लोअर palaeolithic age को। तो आपको अभी मैंने साइट्स बता दी, तो अभी आपको बिल्कुल टेंशन नहीं होगा। कब नहीं होगा तो ये सब याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, बट इसको मैप पे मार्क करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो मैप पे मार्क करेगा उसको कोई टेंशन नहीं आएगा एग्जाम में, ये तो गारंटी मैं लेता हूँ। तो इसको अच्छे से मैप पे मार्क कर दीजिए, आपको टेंशन नहीं होगा, एकदम बहुत ज़्यादा साइट्स नहीं पूछे जाएगी आपको एग्जाम्स में। उसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि मिडल Palaeolithic जो है वो पीरियड अभी हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो अभी हमने देखा पहला जो था वो Lower Palaeolithic देखा, अब हम आते हैं मिडल Palaeolithic पे। सो, यहाँ पे जो टूल्स पाए जाते थे, देखिए सब कुछ तो यहाँ स्टोन के टूल्स पे ही आधारित यहाँ पे CLASSIFICATION किए गए। ये जितने भी फेजेस है ना, ये भी उसी तरह से बांटे गए हैं, या फिर पहले भी हमने जितनी चीज़ें देखी ये भी टूल्स के ही बेसिस पे, ये मैं आपको बता चुका हूँ। और यहाँ पे भी जो फेजेस हम देख रहे हैं ये भी टूल्स के ही बेसिस पे है। तो सबसे पहले आपको ये बता दूँ कि जो फ्लेक्स होते हैं, फ्लेक्स का मीनिंग ये होता है कि वो शार्प होते हैं एक तरह से, जिस तरह से ब्लेड्स और ये सब होता है ना, उस तरह के ये टूल्स होते हैं, फ्लेक टूल्स जिन्हें कहा जाता है। मैं आपको यहाँ पे पिक्चर्स दिखा देता हूँ कुछ। यहाँ आप देख रहे हैं तो इस तरह से ये शार्प होते हैं, तो इस तरह से ये बनाए जाते हैं, है ना। तो ये इस तरह के फ्लेक टूल्स होते हैं कुछ। यहाँ पे ये जो फ्लेक टूल्स है ये मिडल Palaeolithic पीरियड में पाए जाते हैं। इसमें फिर वेराइटी ऑफ ब्लेड्स हो गए, ब्लेड्स भी बनती है इससे, तो अलग अलग ब्लेड ब्लेड्स हो गए या अलग अलग पॉइंट्स हो गए, यहाँ पॉइंट्स देख रहे हैं या ब्लेड्स देख रहे हैं। सो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे पाई गई है, है ना। उसके साथ साथ बोरर्स हो गए या स्क्रैपर्स हो गए, ये सब फ्लेक्स से बनाए जाते थे। तो देखिए बोरर्स जैसा हम देखेंगे तो ये बोर यानी अगर हम देखेंगे तो कहीं छेद करने के लिए जो हमें ज़रूरी पड़ता है, जैसे जिसको पॉइंट है उससे आप ये कर सकते हैं, या फिर स्क्रैपर्स हो गए ऐसे ब्लेड वाले जिससे आप कोई चीज़ जो है ये स्क्रैप कर सकते हो एक तरह से, है ना। तो इस ये जो चीज़ है इससे मैं स्क्रैप कर सकता हूँ यहाँ से, इस तरह से यहाँ पे कहीं घिस के इसे स्क्रैप कर सकता हूँ, ये जो पॉइंट है इससे मैं कहीं छेद कर सकता हूँ। तो ये सब चीज़ों का इस्तेमाल होता था फ्लेक्स से, फ्लेक्स के चलते। तो इस तरह की काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पाई गई है मिडल Palaeolithic में। यहाँ की जो साइट्स है ये ज़्यादातर साइट कोइंसाइड कर गई है लोअर Palaeolithic पीरियड से, यानी ज़्यादातर साइट्स जो है वो कॉमन है।
और उसके अलावा अगर मैं आपको ये बता दूं कि जो मिडल palaeolithic टूल्स है वो कहाँ कहाँ मिले, तो सेंट्रल इंडिया के पार्ट में मिले, डेक्कन में मिले हैं, राजस्थान में मिले हैं, महाराष्ट्र में मिले हैं, तमिलनाडु में मिले हैं, कर्नाटक और उड़ीसा, इतनी सारी जगह पे मिडल palaeolithic जो टूल्स है वो पाए गए हैं, ये चीज़ें हैं। तो अब हम इनमें से ही कुछ मेजर इसकी साइट्स देख लेते हैं मिडल palaeolithic age की। सो मेजर साइट्स में आप देखोगे तो भीमबेटका जो वहाँ पे हमको लोअर के साथ कोइंसाइड कर गई है, नेवासा जो है ये भी वहाँ हमने देखी थी, पुष्कर जो है ये राजस्थान में आता है, ये भी यहाँ पे देखने हमें मिल रही है जो मिडल palaeolithic साइट है। तो राजस्थान में भी वहाँ कुछ साइट्स थी। रोहिरी हिल्स जो है ये अपर सिंध इस रीजन में आती है, यहाँ पे भी पाया गया है ये मिडल palaeolithic age. और सामनापुर करके जो है वो नर्मदा रिवर पे यहाँ पे भी पाया जाता है। ये साइट्स जो है मिडल palaeolithic age की साइट्स। सो ये मिडल palaeolithic age के लिए हमें इतनी सारी चीज़ें पता होना चाहिए। ओके, सो यहाँ पे palaeolithic period में अभी हमने फेजेस में पहला देखा लोअर palaeolithic एज, अब हम देखेंगे, देख लिए हमने मिडल palaeolithic एज। इन दोनों में आपको डिफरेंस पता चल चुका है। यहाँ पे इंसान हैंड एक्सेस, क्लीवर्स और चॉपर्स का इस्तेमाल ही करता था। तो यहाँ पे अगर देख रहे तो इंसान यहाँ पे फ्लेक टूल्स का इस्तेमाल कर रहा है जो कि शार्प होते हैं, यानी जिससे ब्लेड पॉइंट्स, ब्लेड्स पॉइंट्स ऐसी चीज़ें बनाई जाती है। सो, अब हम जो अगला फेज देखने वाले हैं वो है upper palaeolithic phase. So upper palaeolithic जो फेज है उसके बातें आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो है वो बता देता हूँ कि ये जो UPPER PALAEOLITHIC PERIOD है ये कोइंसाइड कर जाता है लास्ट फेज जो था आइस एज का। आप अगर देखोगे तो आइस एज खत्म होता है और UPPER PALAEOLITHIC भी खत्म होता है, ये दोनों साथ में खत्म होते हैं। सो UPPER PALAEOLITHIC ये लास्ट फेज बनता है आइस एज का। उसके साथ साथ आपको ये भी बता दूं कि क्लाइमेट जो था वो कंपेरेटिव वहाँ पे यहाँ पे वार्म होते जा रहा था, क्योंकि आइस एज जो है ये खत्म हो रहा था अर्थ का। अर्थ जो थी ये आइस से घिरी हुई थी और धीरे धीरे जब ये अर्थ का आइस एज जब खत्म हो रहा था तो क्लाइमेट धीरे धीरे वार्म होते गया। सो वार्म होने के बाद यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो सभी चीज़ों में कुछ ना कुछ बदलाव यहाँ पे दिखने लगे। तो यहाँ सबसे पहले आपको ये चीज़ याद रखनी है फैक्ट कि यहाँ पे एक मॉडर्न टाइप ऑफ मैन जो है वो यहाँ से आना शुरू होता है, जिसको कहा जाता है होमोसेपियंस। सो होमोसेपियन ये वर्ड से डरने की जरूरत नहीं है, जिस तरह से आज हम दिखते हैं उस तरह का इंसान यानी होमोसेपियन। देखिए मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ इवोल्यूशन में। यहाँ जो आपको सबसे पहला दिख रहा है ये इस तरह का इंसान था, फिर धीरे धीरे वो चेंज होते गया, यहाँ होमो इरेक्टस आपको दिख रहा है और ये जो आपको आखिरी में दिख रहा है ये होमोसेपियन है। सो इस तरह से इंसान में कुछ बदलाव आते गए और ये इस तरह का जो इंसान है जो आज का मॉडर्न टाइप ऑफ मैन है ये पाया जाता है UPPER PALAEOLITHIC AGE में। सो ये आपको बहुत अच्छे से यहाँ पे याद रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक फैक्ट है। उसके साथ साथ यहाँ पे कुछ फ्लिंट इंडस्ट्रीज पाई जाती है। फ्लिंट इंडस्ट्रीज जो होती है इसका मीनिंग क्या होता है ये मैं आपको बता देता हूँ, डरिए। सो फ्लिंट यानी देखिए कि एक चकमक सा पत्थर, यानी थोड़ा सा अगर आप देखोगे तो इस तरह का थोड़ा शाइन होने वाला अलग सा एक पत्थर दिखता है ना, ये ये होते हैं फ्लिंट। तो ये फ्लिंट इंडस्ट्रीज यहाँ पे पाई जाती है। इंडस्ट्री यानी ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ी फैक्ट्री खोली हुई है, ऐसा कुछ नहीं है। तो थोड़ा थोड़ा जो है इंसान जो बैठेंगे कुछ डेवलपमेंट करते रहेंगे, इस तरह से लोग यहाँ बैठेंगे जो कि फ्लेक्स बनाएंगे, ब्लेड्स बनाएंगे, ब्यूरिन्स बनाएंगे, स्क्रैपर्स बनाएंगे। सो यहाँ पे आपको फ्लेक्स क्या है ये पता चल चुका है, ब्लेड्स क्या है ये पता चल चुका है, स्क्रैपर्स क्या है ये भी पता है। तो ब्यूरिन्स क्या होते हैं ये मैं आपको बता देता हूँ।
सो ब्यूरिन्स जो होते हैं वो थोड़े से अगर आप देखो तो थोड़े पॉइंटेड होते हैं, तो उसको ब्यूरिन्स कहा जाता है। थोड़े से पॉइंटेड आपको दिखते हैं वो कुछ पत्थर। सो एक कुछ ऐसे ब्यूरिन होते हैं जो थोड़े से पॉइंटेड होंगे। सो ये इस तरह से तो ये हो सकती है यहाँ पे। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्टोन्स ऐसे अभी रखे हुए नहीं हैं। सो आपको जितने भी चीज़ें मैं बता दे रहा हूँ उतनी याद रखिए। तो ब्यूरिन्स क्या होते हैं, थोड़े से पॉइंटेड होते हैं। तो इस तरह से अलग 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 चीज़ें यहाँ पे बनाई जा रही थी, डेवलप की जा रही थी। इस तरह से ये इंडस्ट्रीज मानी जाती है फ्लिंट की। सो ये चीज़ें यहाँ पे डेवलप की जाएगी और ये सब हो रहा था UPPER PALAEOLITHIC में। अलग अलग शेप के पत्थर आ रहे थे, उसमें डेवलपमेंट कर रहा था इंसान। अगर हम देखेंगे तो धीरे धीरे अभी जो साइट्स थी वो MIDDLE PALAEOLITHIC AGE की, सॉरी UPPER PALAEOLITHIC AGE की, वो कौन कौन सी अब देख लेते हैं। तो साइट्स में आते हैं राजस्थान, तो राजस्थान में तो पाया ही जाता है ये सबसे पहले अगर आप देखोगे तो UPPER PALAEOLITHIC AGE भी राजस्थान में पाया गया। सेंट्रल और वेस्टर्न इंडिया के पार्ट में पाया जाता है। उसके साथ साथ गंगा या फिर बेलन वैली, ये जो दो रिवर्स है, इन रिवर्स के भी किनारों पे पाया जाता है, इनके वैलीज में पाया जाता है ये UPPER PALAEOLITHIC AGE. Gujarat में पाया गया है, आंध्र प्रदेश में पाया गया है, कर्नाटक में भी पाया गया है। तो इतनी सारी जगह पे UPPER PALAEOLITHIC AGE की जो साइट्स है वो पाई गई है। इंसान का अगर आप देखना चाहते हो तो इंसान इस तरह से रहता था इस palaeolithic age में, आप देख पा रहे हैं किस तरह से। फिर धीरे धीरे वो जब इस फेज तक आ गया तो वो फेज बनता है कौन सा, तो वो होता है UPPER PALAEOLITHIC AGE. बट पहले से अगर देखो LOWER PALAEOLITHIC AGE में तो इस तरह से हंटिंग किया करता था इंसान। तो ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पे केव्स में रहा करता था, उसको रहने को कोई घर नहीं था। केव्स या फिर आप देख सकते हैं रॉक शेल्टर, यहाँ पे वो अपनी जगह ढूंढ लेता था। ये केव है, यहाँ पे इंसान बैठा हुआ आप देख रहे हैं, यहाँ मांस रखा हुआ है और उसको यहाँ पे खाया जा रहा है। तो इस तरह से एक रहने का वहाँ पे एक इंतज़ाम हुआ करता था इंसान का। केव्स में ही वो रहता था, यहाँ कोई घर नहीं बनाता था। तो इस तरह से जो हमारा फेज चलता है वो पहला फेज जिसको हमने यहाँ पे स्टडी किया, जिसका नाम है palaeolithic period या फिर ओल्ड Stone Age Period. तो ये हमारा एक लेक्चर रहा। तो यहाँ मैं आपको ये भी बता दूं कि अभी आप आपके एनसीईआरटीज़ में जो भी ये लेक्चर मैं बता जाऊंगा उसको मेरे साथ साथ कंप्लीट करेंगे तो आपका भी ancient history बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। और मैं बहुत बड़े बड़े वीडियोज़ नहीं, मैं शॉर्ट वीडियोज़ ही बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि एंशिएंट से हालांकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन तो नहीं आते, बट प्री में पूछे जाते हैं क्वेश्चन, तो इसीलिए याद रखिए। और जब तक एंशिएंट नहीं जिसको पता उसको आर्ट एंड कल्चर समझना कठिन जाएगा, और आर्ट एंड कल्चर से यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं upsc मेंस में। सो ये और प्री में भी, तो ये चीज़ें आपको याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट एंशिएंट से ancient history से प्री में काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं आजकल, तो ये ट्रेंड थोड़ा सा बदल चुका है। तो अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो उन्हें लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को। फॉलो और लाइक करें मेरे पेजेस को फेसबुक पे shreyas badiye, shreyas badiye interpretation. उसके साथ साथ इंस्टा मेरे बारे में और जानकारी जानने के लिए आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, shreyas badiye the peace lover ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, और shreyas badiye at the rate Gmail dot com पे आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। तो आप सबका यहाँ पे आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आप लोग अच्छे से अपना ख्याल रखें, अच्छे से पढ़ाई करें। इसी उम्मीद के साथ मैं shreyas badiye आपसे अगले लेक्चर में मिलूंगा। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो।